Study with Mayank के Current Affairs सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 25 दिसंबर 2020। तो चलिए आज का Current Affairs शुरू करते हैं।
आज का पहला प्रश्न है, अमेरिकी सांसद ने बहुप्रतीक्षित कितने सौ अरब डॉलर का कोरोना वायरस महामारी सहायता पैकेज कानून पारित कर दिया है? ऑप्शन ए 900 अरब डॉलर, ऑप्शन बी 500 अरब डॉलर, ऑप्शन सी 700 अरब डॉलर, ऑप्शन डी 300 अरब डॉलर। देखिए, अमेरिकी संसद ने जो है बहुप्रतीक्षित 900 अरब डॉलर का कोरोना वायरस महामारी सहायता पैकेज कानून पारित कर दिया है। आर्थिक सहायता पैकेज में कई अमेरिकियों के लिए प्रत्यक्ष भुगतान और व्यवसायों और बेरोजगारों, बेरोजगारी कार्यक्रमों के लिए सहायता प्रदान करने की व्यवस्था शामिल है। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पैकेज के कानून पर जल्द ही हस्ताक्षर कर सकते हैं। चयनित राष्ट्रपति जो बाइडेन ने राहत पैकेज का स्वागत किया है, साथ ही कहा है कि संसद को नए साल में उनकी कोविड नाइन्टीन राहत योजना पर कार्य शुरू कर देना चाहिए। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए 900 अरब डॉलर। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अमेरिकी राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित हाल ही में किस फिल्म निर्देशन वो वरिष्ठ अभिनेता का दक्षिण कोलकाता में निधन हो गया? Option A Jagannath Guha, option B Mukesh Bisht, option C Rajesh Puri, option D रघुवीर नवरेकर। देखिए, राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित फिल्म निर्देशन वो वरिष्ठ अभिनेता जगन्नाथ गुहा का जो है दक्षिण कोलकाता के एक नर्सिंग होम में निधन हो गया। जगन्नाथ गुहा का जो है साल जो है 1986 में फिल्म मित्रा निकेतन वेलानंद के निर्देशन के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्होंने दिवंगत बांग्ला फिल्म अभिनेता सौमित्र चटर्जी के साथ कई नाटकों में अभिनय किया। वे नाटक मंडली जिगीर के सलाहकार भी रहे। Jagannath Guha Satyajit Ray film and television institute के पूर्व डीन व शॉर्ट फिल्म एसोसिएशन के संस्थापक सदस्य थे। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए जगन्नाथ गुहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से किस दिग्गज फिल्म अभिनेता को अमेरिका के New Jersey lifetime achievement award से सम्मानित किया गया है? Option A Ajay Devgan, option B Salman Khan, option C Dharmendra, option D Harshvardhan Kapoor. देखिए, दिग्गज जो फिल्म अभिनेता है धर्मेंद्र को जो है अमेरिका के न्यू जर्सी में लाइफ टाइम अचीवमेंट से के अवार्ड से जो है सम्मानित किया गया है। सेनेट और जनरल असेंबली द्वारा जॉइंट लेजिस्लेटिव, लेजिस्लेटिव रिजोल्यूशन पास करके धर्मेंद्र को जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट से, अचीवमेंट से सम्मानित करने का फैसला लिया गया है। इस प्रस्ताव को दोनों सदनों ने अपनी सहमति दी और हिंदी सिनेमा में धर्मेंद्र के योगदान की तारीफ की, तारीफ की गई। धर्मेंद्र ने जो है छह दशक में अपने करियर में 300 से अधिक फिल्मों में काम किया और लोगों का मनोरंजन किया। अमेरिका की न्यू जर्सी असेंबली द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट पाने वाले धर्मेंद्र जो है पहले भारतीय अभिनेता हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी धर्मेंद्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
विश्व अल्पसंख्यक दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए 10 जनवरी, ऑप्शन बी 12 मार्च, ऑप्शन सी 18 दिसंबर, ऑप्शन डी 25 जुलाई। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय अल्पसंख्यक अधिकार दिवस जो है आपका प्रतिवर्ष जो विश्व भर में जो है 18 दिसंबर को मनाया जाता है। इस दिवस को जो है, ये दिवस जो है प्रतिवर्ष आपका प्रतिवर्ष जो है 18 दिसंबर को मनाया जाता है और इसकी जो शुरुआत हुई थी वो 1992 से संयुक्त राष्ट्रीय संघ द्वारा अल्पसंख्यक समुदायों के अधिकारों की रक्षा, राष्ट्र निर्माण में योगदान के रूप में चिन्हित कर अल्पसंख्यकों के क्षेत्र विशेष में ही उनकी भाषा, जाति, धर्म, संस्कृति, परंपरा आदि की सुरक्षा को सुनिश्चित करने हेतु मनाया जाता है। भारत में अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय अल्पसंख्यकों से संबंधित मुद्दों पर ध्यान केंद्रित करता है तथा अल्पसंख्यक समुदायों के हितों में हितों के लिए समग्र नीति के निर्माण, उनकी आयोजना, समन्वय, मूल्यांकन तथा नियामक रूपरेखा तथा नियामक विकास कार्यक्रमों की समीक्षा भी करता है। मंत्रालय के लक्ष्य में अल्पसंख्यकों का विकास करना शामिल है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी 18 दिसंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हाइपरसोनिक विंड टनल परीक्षण सुविधा प्राप्त करने वाला तीसरा देश निम्न में से कौन सा देश बन गया है? Option A Nepal, option B Pakistan, option C Bangladesh, option D Bharat. देखिए, हाल ही में जो है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने हैदराबाद में है जो है हाइपर हाइपरसोनिक विंड टनल परीक्षण सुविधा का उद्घाटन किया। इससे पहले जो है इस टनल का जो शुरुआत हुआ था वो अमेरिका अमेरिका आपका अमेरिका अमेरिका और आपका दूसरे नंबर पे जो है रूस द्वारा रूस द्वारा किया जा चुका है और भारत ऐसा करने वाला जो है तीसरा देश बन गया है। पूर्ण रूप से भारत में विकसित यह प्रणाली जो है भारतीय उद्योग जगत की समन्वित साझेदारी का परिणाम है। हाइपरसोनिक प्रभाव के अनुकरण की क्षमता वाली यह प्रणाली भविष्य में अत्यधिक जटिल एरोस्पेस और रक्षा प्रणालियों के लिए क्रियान्वयन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी भारत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। उद्योग मंडल एसोचेम के नए अध्यक्ष के रूप में के रूप के पदभार में निम्न में से किसने संभाल लिया है अध्यक्ष के रूप में, ठीक है? तो इसका सही ऑप्शन होगा Rahul Sachdeva, option B Vineet Agarwal, option C Mohan Agarwal, option D Pramod Kumar. देखिए, transport corporation of India limited के प्रबंधन निदेशक विनीत अग्रवाल ने जो है उद्योग मंडल एसोचेम के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाल लिया है। Associated chambers of commerce and industries of India यानी एसोचेम ने एक बयान में कहा है कि उन्होंने हीरानंदानी ग्रुप ऑफ कंपनीज के सह संस्थापक और प्रबंध निदेशक निरंजन हीरानंदानी का स्थान लिया है। रिन्यू पावर के चेयरमैन और प्रबंधन निदेशक सुमन सिन्हा एसोचेम के नए वरिष्ठ उपाध्यक्ष होंगे। विनीत अग्रवाल ने अमेरिका के कार्नेगी मेलोन विश्वविद्यालय से स्नातक की डिग्री हासिल की है।
तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी विनीत अग्रवाल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में भारत और किस देश ने अपने आभासी शिखर सम्मेलन के दौरान रक्षा, पेट्रोकेमिकल और परमाणु ऊर्जा जैसे क्षेत्रों में सात समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं? Option A Nepal, option B चीन, ऑप्शन सी रूस, ऑप्शन डी वियतनाम। देखिए हाल ही में जो है भारत और वियतनाम ने अपने आभासी शिखर सम्मेलन के दौरान रक्षा, पेट्रोकेमिकल्स और परमाणु ऊर्जा जैसे क्षेत्रों में सात समझौतों पर हस्ताक्षर किए। इससे दोनों देशों को सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद मिलेगी, साथ ही जलवायु परिवर्तन से निपटने की क्षमता विकसित होगी। भारत वियतनाम के बीच रक्षा और सुरक्षा साझेदारी भारत प्रशांत क्षेत्र में स्थिरता लाने में एक महत्वपूर्ण कारक साबित होगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी वियतनाम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए 10 मार्च, ऑप्शन बी 24 दिसंबर, ऑप्शन सी 18 अप्रैल, ऑप्शन डी 15 अगस्त। देखिए हर साल जो है आपका 24 दिसंबर को जो है भारत में एक चयनित विषय के साथ राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस यानी नेशनल कंज्यूमर राइट्स डे के रूप में मनाया जाता है। यह दिन लोगों को संरक्षक आंदोलन के महत्व को उजागर करने का एक मौका प्रदान करता है। इसका उद्देश्य उपभोक्ताओं को उनके महत्व, उनके अधिकारों और जिम्मेदारियों के बारे में जागरूकता फैलाना है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी 24 दिसंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अमेरिकी अंतर्राष्ट्रीय विकास वित्त निगम ने किस देश में राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना कोष में निवेश करने की घोषणा की है? Option A Bharat, option B चीन, option C Nepal, option D Bangladesh. जो अमेरिकी अंतर्राष्ट्रीय विकास वित्त निगम ने जो है भारत में राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना कोष में निवेश करने की घोषणा की है। इस घोषणा के अनुसार डीएफसी महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के विकास का समर्थन करने के लिए एनआईआईएफ के लिए इक्विटी में 54 मिलियन डॉलर का निवेश करेगा। डीएफसी का यह निवेश जो है एनआईआईएफ के मास्टर फंड के लिए फंड्स जुटाने के अंतिम दौर अंतिम दौर का एक हिस्सा है। इस निवेश के साथ मास्टर फंड के लिए फंड्स जुटाने का कार्य पूरा हो गया है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए भारत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अमेरिकी सॉरी केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने किस राज्य में 8,341 करोड़ रुपए की लागत वाली 18 नेशनल हाईवे परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया है? Option A Punjab, option B Rajasthan, option C Tamil Nadu, option D Karnataka. देखिए केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने जो है राजस्थान में 8,341 करोड़ रुपीस की लागत वाली 18 नेशनल हाईवे परियोजनाओं को का का जो है उद्घाटन किया है। तो जो ये नेशनल हाईवेज है इनका शिलान्यास भी किया गया है। इन परियोजनाओं में जो है लगभग आप लगभग जो है 1127 किलोमीटर लंबी सड़क बनाई जाएगी। इस हाईवे प्रोजेक्ट के निर्माण में जो है करीब आपका 8341 करोड़ रुपए का खर्च आने की संभावना है। इससे पहले जो है गडकरी ने जो है 21 दिसंबर को तेलंगाना को जो है कुल 13,000 करोड़ रुपए की सड़क परियोजनाओं की सौगात दी थी। इन परियोजनाओं की जो कुल लंबाई है वो seven seven hundred sixty five point six six kilometre है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी राजस्थान। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, have a nice day, take care.